Hello my dear student, you are most welcome on Eco Education. मैं नदीम खान और आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं मनी पर। ये हमारे मैक्रो इकोनॉमिक्स class 12th के मैक्रो इकोनॉमिक्स के second unit, it means chapter number 5 का टॉपिक है। तो इसमें ऑलरेडी हमने दो वीडियो बना रखा है, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो उसे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से देख सकते हैं। और ओवरऑल हमने मैक्रो इकोनॉमिक्स का ये हमारा 18वां वीडियो लेक्चर है। अगर अभी तक आपने नहीं कवर किया तो उसे प्लीज देख ले, आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट से सारे वीडियो को कवर कर सकते हैं। उसके बाद ये टॉपिक और अच्छे से आपको समझ में आएगी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को और समझने की कोशिश करते हैं कि मनी सप्लाई क्या है एंड इसे मेजर कैसे करते हैं और इंडिया में हमारी मॉनेटरी पॉलिसी फॉलो कैसे होती है। इस सारे टॉपिक को कवर करेंगे आज के वीडियो में। आप हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहें। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और डिस्कस करते हैं अपने टॉपिक पे। तो सबसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं कि मनी सप्लाई क्या है। ये मनी सप्लाई पहले हम समझेंगे, इसके बाद हम इसको मेजर करने की बात करेंगे। तो मनी सप्लाई क्या है? सपोज that कोई भी चीज है, जब किसी फॉर्म में प्रोड्यूस होती है तो वो उस समय उस फॉर्म का स्टॉक होता है, ठीक है। लेकिन जब वो कोई भी प्रोडक्ट फॉर्म से निकल के जब मार्केट में आ जाती है तो वो कंपनी के द्वारा सप्लाई किया गया प्रोडक्ट होता है या सप्लाई जिसे कहते हैं। तो उसी तरह एग्जैक्ट सेम लॉजिक लगता है यहाँ पे। जब मनी को प्रोड्यूस करती है आरबीआई, मतलब it means publish करती है, अब पहले बनाती है तो वो स्टॉक होता है आरबीआई का, लेकिन जब उसे मार्केट में वो सप्लाई करती है तो वो मनी सप्लाई हो जाता है। It mean जब पैसे पब्लिक के हैंड में आ जाए किसी तरह तो वो मनी सप्लाई हो जाएगा। आरबीआई जब पैसे, सपोज that अगर आरबीआई से आपके पास पैसे आ जाए, हैंड टू पब्लिक के बीच में आ जाए, तो ये मनी सप्लाई होगा। अदरवाइज जब तक वो पैसे आरबीआई के पास हैं वो मनी सप्लाई नहीं बल्कि मनी स्टॉक है आरबीआई का। तो इसलिए इसको और डिटेल में समझते हैं डेफिनेशन के अकॉर्डिंग। तो देखते हैं, money supply refer to total value of money. वो टोटल वैल्यू ऑफ मनी कौन सा, जो हेड बाय पब्लिक, जो पब्लिक के हेड में, मतलब पब्लिक के हाथ में जो है at a particular point of time, किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम में और इन एन इकोनॉमी, किसी भी इकोनॉमी में किसी एग्जैक्ट पॉइंट ऑफ टाइम में जो भी सारा पैसा लोगों के हाथ में, it means public के हैंड में, वो मनी सप्लाई कहलाता है। तो मैंने बहुत सिंपल एग्जांपल के थ्रू आपको पहले समझाने की कोशिश की कि सप्लाई क्या होता है वो समझ लेते हैं। तो सप्लाई तो वही होता है जो कोई फर्म प्रोड्यूस करता है, तो उस समय उसका स्टॉक होता है, लेकिन जब वो मार्केट में अपने प्रोडक्ट को सेल करता है तो वो सप्लाई हो जाता है। मार्केट में जब अपने प्रोडक्ट को उतारता है तो वो सप्लाई हो जाता है उस फर्म का। उसी तरह एग्जैक्ट जब कोई RBI मनी को प्रोड्यूस करती है तो वो उस समय RBI का स्टॉक होता है वो मनी का, लेकिन जब वो पब्लिक में, it means market में उस पैसे को उतारती है तो उसे मनी सप्लाई कहते हैं। तो एग्जैक्ट वही डेफिनेशन यहाँ पे भी बताया गया है कि किसी भी इकोनॉमी में, किसी पार्टिकुलर पॉइंट में, किसी पार्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम में जो भी पब्लिक के हाथ में जो भी ओवरऑल मनी होती है वो ही मनी सप्लाई कहलाती है। तो इसको मेजर कैसे किया जाए? ये प्रॉब्लम क्यों होती है? क्योंकि जितनी ज्यादा मनी होगी हमारे मार्केट में, अगर उसके हिसाब से गुड और सर्विसेज नहीं अवेलेबल होंगे तो वो हमारे मार्केट की महंगाई को इंक्रीज कर देगा, जिसे आप इंग्लिश में इन्फ्लेशन कहते हैं। तो इस सारे टॉपिक को समझने के लिए हम मनी को मेजर करने का काम करते हैं। ये RBI करती है, हम नहीं, RBI करती है। और इसमें देखते हैं पहले मेजर के क्या सिस्टम बनाया गया, RBI ने बनाया, क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी जो होती है वो RBI के द्वारा ही लॉन्च होती है, या RBI की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है मॉनेटरी पॉलिसी को कंट्रोल करने की। तो हम देखते हैं measure of money supply. Money supply को मेजर कैसे करता है RBI? तो सिंस 1977, ये अप्रैल 1977 है, अप्रैल 1977, four alternative measures of money supply M1, M2, M3 and M4 used by RBI। मतलब RBI मनी सप्लाई को मेजर करने के लिए अप्रैल 1977 से इन फोर मेजरमेंट का यूज करती है मनी सप्लाई को मेजर करने के लिए। सिंपल है, लेकिन क्या ये हमेशा से करती रही? नहीं, अप्रैल 1977 से, तो उससे पहले क्या करती थी? It means 1968 तक जो RBI है वो सिर्फ मनी सप्लाई को मेजर करने के लिए M1 का यूज करती थी, लेकिन अप्रैल 1977 से RBI इन फोर मेजरमेंट का मनी सप्लाई को मेजर करने के लिए करती है। तो चलिए इन पे भी हम एक ओवरव्यू ले लेते हैं, थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, जिससे और भी बेहतर तरीके से आपको समझ में आए कि मनी सप्लाई क्या है। चलिए हम पहले एक एक करके हम इस सारे मेजरमेंट पे डिस्कस कर लेते हैं। It means money supply की जो मेजरमेंट है M1, M2, M3, M4, आप ये मत समझिए बस यही है, इसके अलावा भी है NM1, NM2, NM3, या फिर यूज किया जाता है L1, L2, L3, वो बहुत हाई लेवल पे इकोनॉमी में यूज किया जाता है। लेकिन आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, आपके बुक के अकॉर्डिंग जो आपको अभी स्टडी करना है class 12th macroeconomics में, वो आपको सिर्फ यही फोर मेजरमेंट पे डिस्कस करना है, M1, M2, M3, M4 पे। तो चलिए हम एक एक करके देख लेते हैं कि है क्या इसमें। तो जो M1 होगा आपका, जो M1 होगा आपका वो होगा सबसे पहले currency. C it means currency, currency and coins both, जो पब्लिक के हेड में, इसमें जो पब्लिक के हाथ में है वो टोटल करेंसी एंड कॉइन्स पहले, एंड डीडी का मतलब demand deposit with the commercial bank और प्राइवेट बैंक। और ये सारे जो भी कॉमर्शियल बैंक है, चाहे आपका प्राइवेट बैंक हो चाहे कॉमर्शियल बैंक हो, ये सारे बैंकों में जो भी डिमांड डिपॉजिट है, डिमांड डिपॉजिट, अब ये डिमांड डिपॉजिट मतलब दो तरह के अकाउंट में होते हैं, एक तो सेविंग बैंक अकाउंट में होता है, एक आपका करंट अकाउंट में होता है। It means आपको पता है कि किसी भी बैंक में तीन तरह के अकाउंट होते हैं, इस पे भी समझ लेंगे थोड़ा कि तीन तरह के अकाउंट होते हैं। एक तो आपका सेविंग बैंक अकाउंट होता है, एक करंट होता है, एक टाइम आपका टाइम डिपॉजिट अकाउंट होता है। तो उसमें जो टाइम लायबिलिटीज वाला होता है उसे अभी काउंट नहीं करेंगे हम यहाँ सिर्फ डिमांड डिपॉजिट वाला जो होगा कॉमर्शियल बैंक से, सिर्फ उसे ही काउंट करेंगे यहाँ पे M1 में। तो डिमांड में आपका करंट भी आ जाएगा, सेविंग भी आ जाएगा, बोथ are account. तो यहाँ demand deposit with the commercial bank. And third जो होगा आपका other deposit with the RBI. It means RBI के पास जो और अलग तरह की डिपॉजिट है वो सभी और अदर कंट्रियों के सेंट्रल बैंक के जो डिपॉजिट है वो, plus Indian financial and non financial institutions के जो भी डिपॉजिट है आरबीआई के पास, उन डिपॉजिट को अगर हम ऐड कर दे तो ये तीनों मिलकर जो बनेंगे वो M1 को बताएंगे। ये M1 क्या है? M1 more liquidity form of the money होगा। M1 का मतलब सबसे liquid form of the money होगा, ये सबसे लिक्विडिटी, मोर लिक्विडिटी होता है, इसीलिए इसे नैरो मनी भी कहते हैं। Narrow money, NARROW, narrow money, ये आपका सबसे liquid form of the money होगा। एंड सेकेंड जो हम पढ़ेंगे M2, इसमें बहुत सारे कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, कोई डाउट नहीं होगा, बहुत सिंपल वे में हम समझेंगे चारों मेजरमेंट को, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी समझने में। M2 में हम क्या करते हैं, जो फर्स्ट M1 में जो थीम हमने पढ़ी है, पहले करेंसी एंड कॉइन्स, फिर demand deposit with the commercial bank, जो भी है उसमें सेविंग या करंट जो भी आपका दोनों अकाउंट के जो भी डिमांड डिपॉजिट है वो, plus other deposit with the RBI, RBI के पास जो अदर डिपॉजिट है, इन तीनों का जो कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा है M1 में, वो M2 में तो होगा ही, इसके साथ ही saving deposit of the post office and saving banks. जो पोस्ट ऑफिस सेविंग बैंक्स है, पोस्ट ऑफिस में भी सेविंग बैंक्स होते हैं, उसमें भी कुछ लोग पैसे रखते हैं, तो उसमें जो आपका सेविंग डिपॉजिट है उस डिपॉजिट को अगर ऐड कर दे M1 के साथ तो हमें M2 का मिल जाएगा। ये भी आपका सेकेंड नैरो मनी कहलाता है या second form of liquidity money कहलाता है। It means M1 के बाद जो आता है वो M2 ही आपका आता है, सबसे liquid form of the money. लेकिन M3 में क्या होता है, बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं यहाँ पे कि M1 होगा कि M2 होगा, लेकिन यहाँ पे M1 ही होगा आपका, ये कंफर्म रहिए। M1 जो थीम आपके M1 में है वो रहेगी, इसके साथ ही time deposit with the banking system, it means commercial bank में जो भी टाइम डिपॉजिट है, हमने बताया तीन तरह के अकाउंट होते हैं, एक तो होता है आपका सेविंग अकाउंट बैंक, एक होता है आपका करंट अकाउंट एंड तीसरा होता है, एक होता है टाइम डिपॉजिट अकाउंट जो होता है, उसमें जो आपका टाइम डिपॉजिट होगा, saving time deposit with the banking system और कॉमर्शियल बैंक में जो भी टाइम डिपॉजिट है, उन सभी टाइम डिपॉजिट को भी अगर आप M1 के साथ, M2 नहीं M1 के साथ ऐड करते हैं तो आपको M3 मिल जाएगा। M3 को हम ब्रॉड मनी कहते हैं, नैरो मनी नहीं, ब्रॉड मनी। ये आपका ब्रॉड मनी है, ठीक है। अब M4 पे डिस्कस करते हैं। M3 हमको लगता है समझ में आ गया होगा। M1 same concept रहेगा, M1 and इसके साथ जो कॉमर्शियल बैंक में टाइम डिपॉजिट होता है उसे अगर हम ऐड कर देंगे M1 में तो हमें M3 मिल जाएगा। इसे हम ब्रॉड मनी का कॉन्सेप्ट कहते हैं, ठीक है। M4 को हम क्या कहते हैं, M4 को देख लेते हैं। इसमें M3 का जो कॉन्सेप्ट है, M1 plus जो टाइम डिपॉजिट है कॉमर्शियल बैंक में वो plus all deposit with the post office saving bank account, जो भी post office saving bank account या जितनी भी पोस्ट ऑफिस बैंक में जितनी भी तरह की जो भी डिपॉजिट है आपकी, वो प्लस नेशनल सिक्योरिटी सर्टिफिकेट को भी इंक्लूड कर लेंगे, इसके साथ M3 के साथ ऐड कर देंगे तो हमें मिल जाएगा M4 का कॉन्सेप्ट। ये M4 का कॉन्सेप्ट होगा, इसे भी हम ब्रॉड मनी कहते हैं। तो अगर इसमें इन चारों में दो बातों का ध्यान रखेंगे हम, पहला तो ये चारों में ये ध्यान रखेंगे कि M1 जो है वो सबसे liquid form of the money होगा, ठीक है, जिसे हम नैरो मनी कहते हैं, और सबसे ब्रॉड मनी के रूप में अगर किसी को देखते हैं हम तो M4 को देखते हैं। ये बहुत सिंपल लॉजिक था आपका, supply of the money, measure of the supply money, मतलब सप्लाई मनी की सप्लाई को हम कैसे मेजर करते, उसके ये सारे फॉर्म्स थे। तो चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक पे डिस्कस करते हैं, इसके आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, monetary system of India.
हमने बताया दो तरह की फाइनेंशियल सिस्टम होता है, वो तो इंडिया गवर्नमेंट देखती है, इंडिया का फाइनेंस डिपार्टमेंट होता है वो उस पर डिस्कशन करती है, उसके लिए रूल रेगुलेशन बनाती है। लेकिन जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है वो आरबीआई उसको कंट्रोल एंड रेगुलेट करने का काम करती है। तो आरबीआई की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है मॉनेटरी पॉलिसी के लिए। तो मॉनेटरी पॉलिसी में जो भी है, मॉनेटरी सिस्टम ऑफ इंडिया क्या है, इस पर थोड़ा सा हम ओवरव्यू कर लेंगे, बहुत ज्यादा डिस्कस नहीं करना आपको, लेकिन थोड़ा बहुत समझना भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप कॉमर्स के स्टूडेंट हैं तो 11th level में ये आपको थोड़ा बहुत समझना इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मॉनेटरी सिस्टम ऑफ इंडिया में क्या है, एक पॉइंट देखते हैं। सबसे पहले the monetary authority is RBI. जो मॉनेटरी अथॉरिटी है या उसके लिए रिस्पॉन्सिबल मॉनेटरी पॉलिसी को रेगुलेट करने का काम या उसे चलाने का काम जो भी है वो आरबीआई की ही होती है। It means monetary policy को कंट्रोल और रेगुलेट करने का काम आरबीआई का होता है। तो इसीलिए इंडिया में और हर कंट्री का अपना जो भी सेंट्रल बैंक हो वो वहां पे मॉनेटरी पॉलिसी को रेगुलेट और कंट्रोल करने का काम करती है। तो सेकेंड पॉइंट इसमें देखते हैं आरबीआई का और क्या है मॉनेटरी पॉलिसी में। RBI has the sole monopoly to issue currency note of 2 rupees and above. देखिए आरबीआई यहाँ पे सोलो मोनोपोली यूज करती है इशू करेंसी और नोट्स को इशू करने के लिए। सोलो मोनोपोली का it means ये मतलब होता है कि जो यहाँ पे आरबीआई की मोनोपोली होती है लेकिन पूरी तरह मोनोपोली नहीं है। 1 रुपीज एंड 1 रुपीज की नोट एंड ऑल कॉइन्स जो भी है उन सब पे जो हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री है उसके सिग्नेचर होते हैं, उसके साइन होते हैं, उसकी अथॉरिटी में होता है उसे इश्यू करने का काम। लेकिन एबव the 2 rupees and इसके ऊपर की सारी करेंसी पे जो इश्यू करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो आरबीआई की होती है। तो इस तरह RBI has the sole monopoly to issue currency notes of 2 rupees and above. ठीक है, इसमें थर्ड पॉइंट देखते हैं, India follow the minimum reserve system. कहने को है ना कि हम जब चाहें जितना चाहे इंडिया गवर्नमेंट क्यों नहीं नोट पब्लिश कर देती, सारे इंडिया के प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। लेकिन ऐसा नहीं है, नोट पब्लिश करना इंडिया की प्रॉब्लम नहीं है, या नोट से या करेंसी से पैसे से कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती। उस करेंसी की वैल्यू में आपकी वैल्यू भी होनी चाहिए आपके इकोनॉमी में, वरना अगर आपकी वैल्यू नहीं है, उतनी गुड और सर्विसेज नहीं है, तो आपकी करेंसी की वैल्यू गिर जाएगी। इसीलिए इंडिया जो भी आरबीआई कह लीजिए, आरबीआई जो भी रिजर्व में जो भी आपको पब्लिश करती है, जो भी पैसे, वो सिस्टम जो यूज करती है वो मिनिमम रिजर्व सिस्टम यूज करती है, जो इस समय प्रेजेंट टाइम 200 करोड़ रुपया है।
200 करोड़ रुपए करीब आपको रिजर्व में रखकर तभी कोई भी मनी को लॉन्च, मनी को प्रोड्यूस करने का काम RBI करती है। ये मिनिमम है, कम से कम इतना रिजर्व RBI के पास होनी चाहिए आपको जो भी प्रोड्यूस करनी है मनी। तो इसे ही हम कहते हैं money minimum reserve system of RBI। RBI का ये मिनिमम रिजर्व सिस्टम है जिसे RBI use करता है, जिसके आधार पे आपकी करेंसी पब्लिश होती है RBI के थ्रू। तो ये ओवरऑल मैंने टॉपिक में डिस्कस किया आपको कि मनी सप्लाई, पहले हमने तो आपको सप्लाई का कॉन्सेप्ट समझाया, फिर मनी सप्लाई क्या है उसे समझाया, फिर RBI कैसे मेजर करती है मनी सप्लाई को वो समझाया। ये भी मैंने बताया कि आपका जो मनी सप्लाई जो यूज हो रहा है, ये फोर कॉन्सेप्ट जो मनी सप्लाई के M1, M2, M3, M4 ये कब से इंप्लीमेंट है इंडिया में। इसके बाद हमने मॉनेटरी सिस्टम ऑफ इंडिया पे डिस्कशन किया। ओवरऑल आज का ये मेरा टॉपिक जो है मैंने कवर किया और मुझे नहीं लगता है इस पूरे टॉपिक में आपको कोई डाउट होगा। अगर फिर भी आपको डाउट है तो मुझे कमेंट में पूछिए ना, मैं आपके हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन जरूर दूंगा। अगर अच्छा लगा हो वीडियो तो प्लीज लाइक कर दीजिए, एक लाइक का साइन प्लीज एक लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, एंड ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड तक इसे शेयर कीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें। और पूरा वीडियो को देखने के लिए thank you, have a nice day.